प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी क्वाट सिखर सम्मिलन में भाग लेने के लिए दो दिवश्य यात्रा पर जपान में पाजे जहां उनका भार्तियों ने हर हर मोदी और जैश्री राम के नरों के साथ स्वागत किया वही सोमवार को टोक्यो के एक होटल में भारती प्रवाशियों के साथ साथ जपानी नागरिकों ने स्वागत किया प्यम मोदी का स्वागत करने वालों में सामिल एक बच्चे ने उन्हें बहुत तभावित किया PM Modi के लिए स्वागत में हिंदी में मैसेज लिख कर लाया था और PM ने उस जापानी बच्चे से हिंदी में बातचीत भी की ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है और लोग लाइक और कमेंट भी कर रहे हैं टोक्यो में जापानी बच्चे के हिंदी से इंप्रस्थ हुए PM Modi देखें बच्चों के साथ PM Modi की बातचीत का जो वीडियो शेयर किया जा रहा है जपानी बच्चों में से एक नितो प्रधान मंत्री से हिंदी में भी बात की पियम मोदी से पूछा वहां आपने हिंदी कहां से सीखी आप हिंदी बहुत अच्छा बोलते हैं पियम के साथ बाचित करने वाले बच्चे उनका ओटोग्राफ पाकरुट साहिद भी थे पियम मोदी जापान प्रधान मंत्री के निमंतरन पर पहुचे टोक्यो भारती प्रवासी ने पियम मोदी के स्वागत के लिए भरत मा का शेर के नारे लगाए प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी सोमवार 23 मई से सुरू होने वाले अपने दोदिवाशे दोरे के हिस्से के रूप में क्वार्ड निताओं के सिखर सम्मिलन में भाग लेने के लिए जापान प्रधान मंत्री फोमियो किशिदा के निमंतर पर पहुचे जापान के टोक्यो में है रो रिपोर्ट आईपियन